बात करेंगे बॉलीवुड की तरफ से आने वाली कुछ ऐसी फिल्मों के बारे में जो या तो आपस में बड़े बड़े क्लैश करने वाली हैं या फिर इनकी टाइटल अनाउंसमेंट को लेकर ही लोग काफ़ी ज़्यादा एक्साइटमेंट के साथ इंतजार कर रहे हैं। तो बातों की शुरुआत सबसे पहले उस बड़े क्लैश के साथ करते हैं जो कि 15 अगस्त को होने वाला है। अमर कौशिक के डायरेक्शन में बन रही Stree 2 जो कि 15 अगस्त 2024 को रिलीज होने वाली है। इससे पहले की फिल्म स्त्री, इसके डायरेक्टर भी अमर कौशिक ही थे और इसका बजट था 23 करोड़ का, including advertising and promotions. But क्योंकि Stree 2 में श्रद्धा कपूर, राजकुमार राव, पंकज त्रिपाठी के साथ साथ तमन्ना भाटिया और वरुण धवन का कैमियो भी देखने को मिलने वाला है और क्योंकि स्त्री ने कम बजट में ही बड़ा प्रॉफिट कमाया था, 180 करोड़ से ज्यादा का कलेक्शन किया था, इसलिए मे बी इसका बजट अपनी पिछली फिल्म से दोगुना या उससे भी ज्यादा होने वाला है। Movie releasing on fifteen of August और इसी दिन जॉन अब्राहम स्टारर Vedaa भी रिलीज हो रही है, जिसमें शर्वरी वाघ और तमन्ना भाटिया भी हैं। इसके डायरेक्टर हैं निखिल आडवाणी और इसी दिन एक और फिल्म रिलीज हो रही है khel khel mein. सरफिरा के बाद अक्षय कुमार एक बार फिर हमें देखने को मिलेंगे फिल्म khel khel mein. साथ में तापसी पन्नू भी इस खेल में होंगी, कहने का मतलब लीड रोल में होंगी। तो 15 अगस्त की तारीख को एक ही दिन हमें तीन फिल्में स्ट्रगल करते हुए देखने को मिलेंगी। आपको क्या लगता है इसमें से कौन सी फिल्म बाजी मारेगी? वैसे तो मुझे लगता है कि स्त्री ही बाजी मार ले जाएगी और इन दोनों को पीछे कर देगी। आपको क्या लगता है कमेंट में लिख दीजिए। और चलते हैं सेकेंड क्लैश की तरफ जो कि singham again और Bhool Bhulaiya 3 के बीच में होने वाली है। तो सबसे पहले बात करते हैं singham again की, जो रोहित शेट्टी के डायरेक्शन में बन रही है। 1 नवंबर को रिलीज होने वाली है। इसमें cop universe के बहुत से बड़े बड़े कैरेक्टर्स हैं। Ajay Devgn, Akshay Kumar, Ranveer Singh, tiger shroff, Deepika Padukone, Kareena Kapoor, Jackie Shroff and most probably हमें कैटरीना कैफ भी देखने को मिल सकती हैं। तो रोहित शेट्टी इसमें बड़े बड़े स्टार कास्ट के साथ बॉलीवुड की तरफ से लोगों को एक बड़ा मास्टर स्ट्रोक देने के प्लान में है। वहीं दूसरी तरफ कार्तिक आर्यन, तब्बू और कियारा आडवाणी का कॉम्बिनेशन इसने कमाल कर दिखाया था। 70 करोड़ की बजट में बनी Bhool Bhulaiya 2 ने दो करोड़ का कलेक्शन किया था और अब इसकी अगली फ्रेंचाइजी Bhool Bhulaiya 3 12 नवंबर को रिलीज होने वाली है। तो जहां एक तरफ cop universe के बड़े बड़े स्टार्स देखने को मिलेंगे, वहीं दूसरी तरफ कार्तिक आर्यन की हॉरर कॉमेडिक फिल्म देखने को मिलेगी जिसे लोग काफी ज्यादा पसंद करते हैं। तो फिर ये तो कंफर्म है कि इन दोनों ही फिल्मों के बीच में जबरदस्त क्लैश देखने को मिलने वाला है। अगली फिल्म है पुष्पा 2 the rule, जो कि 15 अगस्त के आसपास रिलीज होने वाली थी, लेकिन इसे पोस्टपोन कर दिया गया था और अब इसकी रिलीज डेट को फाइनली अनाउंस कर दिया गया है 6 दिसंबर 2024 को। एक तरफ जहां एटली और अल्लू अर्जुन का कोलैबोरेशन ठीक से नहीं बैठ पाया, दोनों ही लोगों ने अपने कदम पीछे कर लिए, तो वहीं दूसरी तरफ एटली और salman khan का कोलैबोरेशन अब हमें देखने को मिलने वाला है। इनकी आगे की फिल्म क्या होने वाली है इसका कोई टाइटल अनाउंसमेंट नहीं किया गया है, लेकिन बस इतना बताया गया है कि एटली और salman khan की जोड़ी आगे आने वाली फिल्म के लिए तैयार है। आगे बात करते हैं शाहरुख खान की एक और फिल्म जो कि राजकुमार हिरानी की डायरेक्शन में बनने वाली है और उनके साथ समंथा भी होने वाली है। फिलहाल फिल्म का कोई टाइटल नहीं रखा गया है, लेकिन आगे आने वाले समय में हमें इसका टाइटल भी अनाउंसमेंट देखने को मिलेगा, फिर टीजर अनाउंसमेंट देखने को मिलेगा, फिर फाइनली हमें टीजर देखने को मिलने वाला है और आगे आने वाले समय में काफी कुछ जानने को मिलेगा।